तो देखो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें कहता है कि acceleration of the moon with respect to earth is point seven point zero zero है। देखो जब इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो अगर जब moon एक्सेलरेट हो रहा है, जब moon की वेलोसिटी जीरो नहीं है, तो हम सबको पता है कि अगर कोई भी पार्टिकल सर्कल में चलता है तो वो हमेशा एक्सेलरेटेड होता है भाई। तो इसका तो एक्सेलरेशन हमेशा सेंटर की तरफ है और उस एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है वो zero point zero zero two seven metre per second square है, ठीक है। अब कहता है acceleration of a apple falling toward the earth is ten metre per second square, ठीक है। तो अब कहता है कि ये जो एप्पल है, ये apple ten metre per second square से toward the centre of the earth fall कर रहा है। ये अर्थ है और ये बच्चों एप्पल है, ठीक है ना। तो ये एप्पल है और ये अर्थ है। तो ये यहाँ से देखो ये moon है और moon चक्कर लगा रहा है, इसके पास कुछ लीनियर वेलोसिटी है is not equal to zero. अब कहता है ये तो पहली कहानी है। दूसरी कहानी में हमने क्या किया, if the moon is stop for a instant, अगर moon को मैं स्टॉप कर दूँ एंड तो क्या होगा भाई। अगर moon अगर देखोगे अर्थ और moon के बीच ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन होता है, अर्थ और moon के बीच एक ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है ना, फोर्स ग्रेविटेशन लगता है। तो उस ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू क्या होती है, उस ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू होती है G mass of earth mass of moon और इनके बीच का सेपरेशन आर का स्क्वायर। ये, ये जो सेपरेशन आर है इनके बीच का, इसका स्क्वायर। और यही जो ग्रेविटेशनल फोर्स है यही क्या करता है, centripetal force M V square over R provide करता है, ठीक है ना। M V square over R, यहाँ से गलती हो गया तो कोई बात नहीं, इसमें स्मॉल आर रहेगा, जो डिस्टेंस है वही रहेगा। तो ये जो स्मॉल आर है ये वाला आर का स्क्वायर, तो ये इक्वेशन होल्ड होता है। मतलब देखो सेंट्रीपिटल फोर्स कोई नया फोर्स नहीं है, that centripetal force is not new force, it is basically, uh, क्या है, ग्रेविटेशन ही प्रोवाइड करेगा सेंटीमीटर। लेकिन अगर मैं moon को स्टॉप कर दूंगा, सोचो अगर मैं moon को रोक दूंगा तो क्या होगा भाई, if I will stop the moon तो उस केस में क्या होगा, इफ अगर moon की लीनियर वेलोसिटी जीरो कर दोगे तो moon जितनी एक्सेलेरेशन सेंटर की तरफ लग रहा था सेंट्रीपिटल एक्सेलेरेशन, उसी सेंट्रीपिटल एक्सेलेरेशन से एक्सेलरेट होगा, वो अभी भी चेंज नहीं होगा, टेंजेंशियल वेलोसिटी तो जीरो हो जाएगी, ठीक है, लेकिन सेंट्रीपिटल एक्सेलेरेशन अभी भी क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर ओवर आर, या V square equal to M, V square R equal to, या तुम इसको लिख, लिख सकते हो वी इज इक्वल टू होता है आर ओमेगा, तो, uh, V, V is equal to लिख दो R, R omega, V is equal to R omega यहाँ से। तो बेसिकली तुम देखोगे तो v equal to R omega, इसको तोड़ दोगे तो ये आ जाएगा आर ओमेगा स्क्वायर। तो एक्सेलेरेशन अभी भी चेंज हो नहीं होगा और एक्सेलेरेशन रिमेन्स सेम, मैग्नीट्यूड में सेम रहेगा अभी भी। तो initial acceleration t equal to zero पर जब moon स्टॉप होगा तभी भी उसके पास एक्सेलेरेशन वही रहेगा, जीरो पॉइंट जीरो जो जीरो और ये जो शुरू वाला था zero point zero two seven metre पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि वो चेंज ही नहीं होगा। आपने स्टॉप किया है, ये पहले भी ये सेंटर की तरफ लग रहा था, अभी भी सेंटर की तरफ लग रहा है, मतलब कुल मिला के हमारा बी ऑप्शन सही है।